हम एक ऐसा लिक्विट फल्टिलाइजर बनाने जा रहे हैं जो गर्मियों के लिए बहुत इफेक्टिव होगा और इसे फ्रूट्स के प्लांट हो चाहे वेजिटेबल के प्लांट हो चाहे फ्लावर्स के प्लांट हो सभी पर ये बराबर से ही फायदा करेगा तो फिर सुरू करते हैं हलो गुड मॉनिंग मैं हूं विभातिवारी लकनाओ से मेहास वंडर्फल गार्डन में आपका स्वागत करती हूं आगे बढ़नी से पहले सबसे पहले हम इस लिक्विट के बारे में जान लेते हैं यह एक ऐसी खाद होगी जिसके आगे सभी फर्टिलाइजर आप सकते ही इस का असर दिखने लगेगा इस से पौधों में कलियां बनेंगी फल फूल बनेंगे और सबची curator यह तो यह होगति सभी पर इसका असर दिखने कैसे हैं ये भी देख लीजे क्या चीज इसमें लगेगी तो ये मेरे पास दो बड़े-बड़े कंडे हैं जिसको मैंने थोड़ा-थोड़ा करके तोड़ लिया है आप चाहें तो इसको और भी बारीक उसमें कर सकते हैं तोड़ सकते हैं मैंने आधा-धा किया है तो ये मेरे है ये कंडे हम इस पानी में डालेंगे ऐसे सभी को जब इन कंडों में पानी भरेगा तो ये फूल के खुदी नीचे बैठ जाएंगे अभी ये इसमें पानी नहीं है इसलिए उपर उत्रा रहे हैं ये थोड़ी देर के बाद खुदी बैठ जाएंगे आप चाहें तो इट व फिर हम इसमें क्या डालते हैं देखिए ये थोड़ा हम ऐसे हाथ से करेंगे थोड़ा पानी इसमें भरे फिर हम देखिए और क्या दूसरी चीज हम क्या डालते हैं ये है बेशन बेशन लगबग चार चमत चोटी चोटी है अगर आपके पास फ्रश बेशन है तो भी लेज तो वो भी आप यूज कर सकते हैं बराबर से ही फेक्ट करेगा कोई वो नहीं है तो मेरे पास तो सही बेशन था तो मैंने वही यूज किया है यह ऐसे डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जैसे खुब अच्छे से घोल देंगे जो उसमें गुलतियां पड़ जाती इनको अच्छे से फोर दें जैसे और फिर देखिए हम तीसरी चीज क्या डालते हैं यह है यह जब इसमें यह तीसरी चीज पड़ेगी तो इसका जो असर है वो दुगना हो जाएगा यह है छाच आप चाहे छाच ले चाहे दही ले दही जैसा भी हो 3-4-5-6 दिन का चाहे जितना खटा हो जितना खटा होगा वो उतना ही effective होगा इसलिए मैंने चाह ली है चाह मेरी बहुती खटी है और अगर आपके पास दही है तो उसको 5-6 दिन तक रख दें और जब वो खटा हो जाए तब उसको यूज करें और इसको हम ढख कर shady area में रखेंगे बीच बीच में इसको हम चलाते रहेंगे अच्छे से शेड में रखेंगे और फिर जो है और 10-15 दिन के बाद लगभख ये देखिए एकदम काला हो जाएगा इसको मैंने लगभख 12 दिन पहले इसको बनाया था और बीच बीच में हम इसको चलाते रहें हैं यह देखें मेरे कंडे एकदम हो गए हैं बिलकुल एकदम बलायक हो चुके हैं पानी भी मेरा एकदम बलायक हो चुका है अब यह बना है मेरा काला सोना यह जो है वाटर है यह मेरी मित्टी को बहुत ही अच्छा बनाएगा यह हम कंड़े ऐसे ऐसे निकाल लेंगे पानी को बिल्कुल हम अच्छे से चान देंगे यह सब ऐसे कंड़ा निकाल देंगे एक एक करके अगर कुछ है तो हम अच्छे से निकाल देंगे और फिर इसको हम इस बकेट में कर लेंगे ये दो लीटर की बकेट है मारी ये अब देखिए इसको हम यूज कैसे करते हैं अब ये दो लीटर की बकेट है तो हम इसका दस गुना पानी लगभग 20 लीटर पानी हम लेंगे उसमें हम मिक्स करेंगे और इसको आप ऐसे मत डालिएगा इसको dilute करके ही डालिएगा तो फिर हम पानी ले लेते हैं यह देखिए यह मेरा बड़ा टब है लगबग 40 लिटर से जादा ही पानी इसमें आता है और मैंने इसका आधा सभी कम है 20 लिटर पानी होगा 20-22 लिटर पानी होगा उसमें हम अच्छे से इसको mix करेंगे यह ऐसे खुब अच्छे से इसको हम उपर निचे करेंगे जिससे oxygen इसमें अच्छे से mix हो जाए यह देखिए फिर हम इसको किन प्लांटों में कितना देंगे तो यह मेरा 1 लिटर का मग है ये देखिए ये पूरा भरा हुआ है तो हम ये अपने रोज की प्लांट में जो की 12 इंच का पॉट है ये देखिए ये 12 इंच का पॉट है मेरा इसमें रोज का प्लांट लगा है और ग्रोथ अच्छी कर रहा है बट्स पी आ रहे हैं फ्लावरिंग भी आ रही है तो इसमें म तो तो मैंने पानी नहीं दिया अगर आपकी थोड़ी सीए है आपको कुछ लगे कि ही तो आप इसका Mal MakhAudah पानी दीजे मैं एक-एक सम्मे दे रही हूं जिसे नीचे तक अच्छे से इसमें ये वाटर चला जाए ये देखे मेरा ये आठ इंच का पॉट है तो इसमें सिर्फ मैं आठ ये देखे इसमें भी कलिया आने लगी है ये परपल हिबिसकस है मेरा इसमें मैं बस आधा ही दें और आधा इसमें देंगे देखे ये भी मे कंल बस आ रही है ये सुबा का साथ बजा है इसलिए भूऴ क्हिली नहीं है और ये जब वाटर दे तो यह तो सुबा साथ यह साथ बजे तक दे दें वरना शाम के टाइम six- still of अब भी मेरी बड़्स खिली नहीं है क्योंकि सुबह 7 बचा हुआ है सुबह का 7 बचा है उसी समय में यह वाटर दे रही हूं आप दिल में बिल्कुल मत दें यह ऐसे सभी प्लांट्स पर हम दे देंगे यह तरहें यह मेरे गुलाब का है यह इसमें देखिए इसमें भी हम प अच्छा ग्रोथ कर रहा है क्योंकि मैं ऐसे ही फर्टिलाइजर बनाती हूं और डालती रहती हूं देखें मेरी मिट्टी ब्राइए वीडियो कुछ नॉलेच का लगा हो कुछ जानकारी आपको प्राप्त हुई हो मेरी नॉलेच से तो वीडियो को लाइक कीजिए सस्क्राइ किजिए मिलते हैं फिर किसी वीडियो में तब तक की गुड़ बाइए अ झालती हुआ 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 है